प्रेमियों का हफ्ता शुरू हो गया है, जहां लोग अपने प्यार का इजहार करने के लिए तरह तरह के तोहफे अपने प्रेमियों को देंगे और अपने प्यार का इजहार करेंगे। अब इस Valentine Week की शुरुआत के साथ ही सोशल मीडिया पर सिंगल वर्सेस कमिटेड के बीच एक कोल्ड वॉर भी शुरू हो गई है। क्या कुछ देखने को मिलता है इस Valentine Week, किस किस दिन कौन सा डे मनाते हैं और इस वीक को सेलिब्रेट करने के चक्कर में कितने का बिल फटता है, पूरी जानकारी देंगे आपको। नमस्कार, AajKiKhabar में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ शिखा मेहरोत्रा। Valentine Week की शुरुआत हो चुकी है। आज रोज डे है और रोज डे से Valentine Week की शुरुआत होती है। ये 7 फरवरी से 14 फरवरी तक चलता है, जिसमें propose day, chocolate day, teddy day, promise day, hug day, kiss day और वैलेंटाइन डे आता है। पूरी दुनिया में हर साल 14 फरवरी को वैलेंटाइन डे सेलिब्रेट किया जाता है। इस दिन प्यार करने वाले जोड़े अपने प्यार को सेलिब्रेट करते हैं। हालांकि वैलेंटाइन डे से पहले भी कई ऐसे स्पेशल डे होते हैं जिन्हें लोग सेलिब्रेट करते हैं। इसे Valentine Week का नाम दिया गया है। Valentine Week को लव वीक भी कहा जाता है। प्यार करने वाले लोग इस वीक को खास अंदाज में सेलिब्रेट करना पसंद करते हैं। Valentine Week की शुरुआत आज यानी 7 फरवरी को हो चुकी है और ये 14 फरवरी तक चलेगा। अब हम आपको इस वीक के सभी दिनों की पूरी लिस्ट बता रहे हैं। साथ ही लोग इन दिनों को क्या कुछ स्पेशल करते हैं और इस दिनों को स्पेशल बनाने के लिए किस-किस तरह के एफर्ट्स करते हैं वो भी आपको बताएंगे। सबसे पहले Valentine Week का पहला दिन होता है रोज डे। इस दिन आप उस शख्स को लाल गुलाब दे सकते हैं जिससे आप प्यार करते हैं। लाल गुलाब प्यार का प्रतीक होता है, इसलिए आपको जिससे भी प्यार है उसे आज के दिन गुलाब देना ना भूलें। इस दिन को स्पेशल बनाने के लिए कुछ लोग 100 रोजेस का बुके भी बनवाते हैं। हालांकि आज के दिन गुलाब इतने ज्यादा बिकते हैं कि आपको सड़क किनारे स्पेशल स्टॉल लगाकर गुलाब बेचते भी कुछ लोग नजर आ जाएंगे। और हाँ, आज के दिन जो आम गुलाब आम दिनों में 10 या 20 रुपए का मिलता है, वो रोज डे के दिन अचानक 50 या 100 रुपए का मिलता है, तो आपकी जेब पे असर तो पड़ेगा ही। अब बारी आती है प्रपोज डे की। रोज डे के बाद अगला दिन प्रपोज डे के नाम से मनाया जाता है। इस दिन प्रेमी और प्रेमिका एक दूसरे के सामने अपने प्यार का इजहार करते हैं। इस दिन का हर उस इंसान को बेसब्री से इंतजार होता है जो किसी को प्रपोज करना चाहता है। ये दिन उसके प्यार को जाहिर करने के लिए सबसे अच्छा माना जाता है। इस दिन के लिए भी लोग काफी तैयारी करते हैं। कुछ लोग डायरेक्टली अपने प्यार का इजहार कर देते हैं, तो कुछ लोग इसे स्पेशल बनाने के लिए एक अच्छी सी लोकेशन बुक करते हैं, गिफ्ट बुक करते हैं, साथ ही साथ प्रपोज कर देते हैं। अब आता है चॉकलेट डे। Valentine Week का तीसरा दिन चॉकलेट डे होता है। इस दिन अपने साथी को उसकी पसंद की चॉकलेट देने का रिवाज है। इस दिन प्रेमी जोड़े एक दूसरे को खास अंदाज में चॉकलेट दे सकते हैं। चॉकलेट डे पर आप अपने पार्टनर या किसी खास दोस्त को chocolate, chocolate bun, chocolate basket तोहफे में दे सकते हैं। इस डे को उनके लिए स्पेशल बना सकते हैं। फिर आता है टेडी डे।
Valentine Week के चौथे दिन हम टेडी डे मनाते हैं। महिलाओं को टेडी काफी पसंद होता है। इस दिन आप अपनी दोस्त या पार्टनर को प्यारा सा टेडी देकर ये दिन उसके लिए खास बना सकते हैं। इसके बाद है प्रॉमिस डे। जी हाँ, Valentine Week का पांचवा दिन प्रॉमिस डे के रूप में मनाया जाता है। इस दिन प्रेमी जोड़े, शादीशुदा कपल एक दूसरे को जीवन भर प्यार करने और साथ निभाने का वादा करते हैं। आप भी इस दिन अपने पार्टनर से कोई खास वादा करके उसके लिए ये दिन यादगार बना सकते हैं। हग डे। Valentine Week के छठे दिन हग डे मनाया जाता है। इस दिन एक दूसरे को गले लगाकर अपने प्यार का इजहार किया जाता है। आप भी इस दिन अपने पार्टनर को गले लगाकर बताएं कि वो आपके लिए कितना जरूरी है। किस डे। Valentine Week का सातवां दिन किस डे होता है। आपको जिससे भी प्यार है, आप इस दिन उसके हाथों को, माथे को चूम कर बता सकते हैं कि वो आपकी जिंदगी में है और वो कितना इंपॉर्टेंट है आपके लिए। अब इन सब दिनों के बाद आता है वैलेंटाइन डे। Valentine Week का आखिरी दिन वैलेंटाइन डे होता है, जो 14 फरवरी को मनाया जाता है। वैलेंटाइन डे के दिन को हर कोई अपने पार्टनर के लिए अपने अपने तरीके से खास बनाने की कोशिश करते हैं। वैलेंटाइन डे पर लोग पार्टनर से जिंदगी भर साथ रहने का वादा करते हैं। इस दिन प्रेमी जोड़े को ज्यादा से ज्यादा समय साथ में बिताना चाहिए और एक दूसरे को एहसास कराना चाहिए कि वो आपके लिए कितना खास है। हमने Valentine Week के बारे में बात कर ली, जिसे प्रेमी जोड़े एक दूसरे के लिए काफी खास बनाने की कोशिश करते हैं। आपको सोशल मीडिया पर भी Valentine Week से रिलेटेड पोस्ट और विशेस मिल जाएंगी, लेकिन सिंगल लोगों की पोस्ट भी काफी धूम मचाती है, जो Valentine Week को बेफिजूल और खर्चे के लिए बताते हैं कि ये सप्ताह बेफिजूल है और इसमें सिर्फ पैसा खर्च होता है। पोस्ट में खर्चे बताए जाते हैं कि किस तरह से Valentine Week में खर्चा होता है। जैसे सौ रुपए का रोज आता है, प्रपोज करने के लिए पाँच सौ रुपए, उससे ज्यादा की रिंग खर्चा हो जाती है, फिर दो सौ रुपए की चॉकलेट हो जाती है, दो हज़ार का टेडी, प्रॉमिस डे के दिन हो जाता है हजार रुपए का लंच, हग डे के दिन पंद्रह सौ का हैंग आउट और उसके दौरान खर्चे, किस डे के दिन तीन हजार की शॉपिंग और घूमना, वैलेंटाइन डे के दिन पांच हजार का डिनर और उसके नीचे लिखा होता है congratulation single just save thirteen thousand three hundred rupees. इस तरह के कई मीम सोशल मीडिया पर वायरल होते हैं। वैसे भी सिंगल लोगों के लिए भी वैलेंटाइन डे वीक अच्छा साबित हो सकता है। Valentine Week सिंगल लोग भी मना सकते हैं। वो कैसे, चलिए अब हम आपको बताते हैं। वो अपने लिए सोलो ट्रिप प्लान कर सकते हैं। सेल्फ लव के लिए खुद को डेट कर अपने पसंदीदा रेस्टोरेंट में जा सकते हैं और अपनी पसंद का खाना ऑर्डर कर सकते हैं। स्पा या मसाज सेशन के लिए भी जा सकते हैं। सिंगल दोस्तों के साथ भी पाव हाउस पार्टी कर सकते हैं। जी हाँ, जो सिंगल लोग हैं वो अपने दोस्तों को बुलाएं, उनके साथ हाउस पार्टी करें, मस्ती करें, अपने पसंद का खाना खाएं, जश्न मनाएं। दोस्तों या परिवार के साथ पिकनिक भी प्लान कर सकते हैं। पिकनिक भी एक बहुत अच्छा प्लान है, या फिर खुद के साथ दिन बिताने का सबसे अच्छा तरीका मूवी या वेब सीरीज को देखना और अपने फेवरेट स्नैक्स को एंजॉय करना है। तो आप सिंगल हैं या कमिटेड, आप किस तरह से Valentine Week सेलिब्रेट करेंगे, हमारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर कमेंट कर हमें जरूर बताइएगा। तब तक देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए AajKiKhabar.